आगरा में फ्री सेवा के लिए 44 एंबुलेंस है। अब आप गर्भवती, प्रसूता, नवजात बच्चे के इलाज के लिए अस्पताल ले जाने के लिए निःशुल्क एंबुलेंस का लाभ उठा सकते हैं।
मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने कहा कि 102 नंबर एंबुलेंस सभी सरकारी अस्पतालों पर खड़ी रहती हैं। इन पर किसी भी मोबाइल नंबर या लैंडलाइन के जरिए कॉल करके सरकारी प्रावधानों के अनुसार 24 घंटे सेवा ले सकते हैं। इस समय औसतन एक दर्जन लाभार्थी प्रतिदिन इस सेवा का इस्तेमाल कर रहे हैं। गर्भवती जब कभी भी प्रसव पूर्व जांच के लिए सरकारी अस्पताल आती हैं तो वह इस सेवा का उपयोग कर सकती हैं। उन्हें यह एंबुलेंस न केवल घर से अस्पताल तक लाएगी बल्कि घर पर भी वापस छोड़ेगी। सरकारी अस्पताल में जन्म लेने वाले बच्चों को घर ले जाने के लिए भी इस एंबुलेंस का इस्तेमाल किया जाता है। दो साल तक के बच्चे को अगर स्वास्थ्य संबंधी कोई भी दिक्कत हो तो सरकारी अस्पताल तक लाने और घर ले जाने के लिए इस सेवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। नसबंदी सेवा अपना महिला को घर छोड़ने के लिए भी यह एंबुलेंस उपयोग में आती है। एंबुलेंस सेवा के नोडल अधिकारी डॉक्टर एस के राहुल ने बताया कि 102 नंबर एंबुलेंस सेवा एक बेसिक लाइफ सपोर्ट सेवा है और इसमें प्राथमिक देखभाल की सभी सुविधाएं उपलब्ध रहती हैं। इसके पायलट और इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन प्रशिक्षित होते हैं। गर्भवती और दो साल तक के बीमार बच्चों को एक सरकारी अस्पताल से दूसरे उच्च सरकारी अस्पताल तक ले जाने में भी इस एंबुलेंस का इस्तेमाल किया जाता है। एंबुलेंस सेवा के नोडल अधिकारी की देखरेख में जिला महिला अस्पताल, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बाहा, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अछनेरा और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र फतेहाबाद में एंबुलेंस हेल्प डेस्क भी कार्य करता है। वहां सेवाएं लेने वाली लाभार्थी हेल्प डेस्क की मदद से घर जाने के लिए भी संपर्क कर सकती हैं। SEA NEWS के लिए लक्ष्मीराज सिंह की रिपोर्ट।
आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SEA NEWS के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।